Hey guys, BSc nursing का नंबर 1 चैनल Study Medium आप सभी का स्वागत है। अगर आप BSc नर्सिंग का तैयारी कर रहे हो तो ये सीरीज आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें All Subject को कराया जा रहा है। और अगर आपको सभी वीडियो देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है। और अगर आप अच्छे से तैयारी करना चाहते हो तो हमारे ऐप के साथ जुड़ जाओ, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रखा है। वहाँ पे आपको PDF और क्लासेस सभी मिल जाएंगे लाइव और रिकॉर्डेड के साथ। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा युग्म सही मिलान है? ऑप्शन है सिस्मोग्राफ भूकंप के झटके की तीव्रता को रिकॉर्ड करता है। ऑप्शन बी पिक्नोमीटर सौर विकिरण को नापता है। ऑप्शन सी पायरोमीटर द्रव की घनत्व मापता है। ऑप्शन डी पायरिलियोमीटर उच्च ताप को मापता है। तो इसका जो है सही मिलान कौन सा होगा? तो सही मिलान हो जाएगा सिस्मोग्राफ जो होता है वो भूकंप के झटकों की तीव्रता को रिकॉर्ड रखता है। ठीक है, तो ये सही हो जाएगा और बाकी सब गलत है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची 1 को सूची 2 से सुमेलित करना है और आपको आंसर देना है। ठीक है, सूची 1 में आपको मिल जाएंगे जितने भी स्केल है और सूची 2 में उस स्केल के द्वारा क्या नापा जाता है। तो चलिए इसको मिलाते हैं। तो सबसे पहला जो है रिएक्टर स्केल। रिएक्टर स्केल क्या मापता है? तो रिएक्टर स्केल जो मापता है वो है भूकंपीय तीव्रता को, मतलब ए जो होगा वो 3 हो जाएगा। ओके, उसके बाद ब्यूफोर्ट स्केल वेरी इंपॉर्टेंट है। ब्यूफोर्ट स्केल जो मापता है वो हवा की गति मापता है, तो बी का हो जाएगा 4। उसके बाद आपका केल्विन स्केल। केल्विन स्केल जो होता है वो क्या मापेगा? तो वो परम ताप मापेगा। ठीक है, तो केल्विन स्केल परम ताप सी का 2 हो जाएगा। और मिलीबार स्केल ये प्रेशर को मापता है, तो डी का 1 हो जाएगा। तो अगर आप देखोगे तो आपका ऑप्शन ए इस रेंज में है। ठीक है, option A is the correct answer. Next question से विद्युत फिटिंग्स में एक तार को भू संपर्कित किया जाता है, इसका कारण क्या है? ऑप्शन ए यदि लघु पतन हो जाए तो धारा भूमि में चली जाएगी। ऑप्शन बी इससे विद्युत का क्षय नहीं होता है। ऑप्शन सी यह विद्युत परिपथ को पूर्ण करता है। एंड ऑप्शन डी इससे विद्युत का उच्चावचन दूर हो जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है यदि लघु पतन हो जाए तो धारा जो है वो भूमि में चली जाएगी और कोई भी क्षतिग्रस्त नहीं होगा, इसलिए विद्युत को जो फिटिंग्स करते हैं उस टाइम तार को भूमि से संपर्कित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत उपकरण में अर्थ का उपयोग क्यों होता है? खर्च को कम करने के लिए, क्योंकि उपकरण 3 फेज में काम करते हैं। ऑप्शन सी सुरक्षा के लिए, ऑप्शन डी फ्यूज के रूप में। सो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सुरक्षा के लिए। सुरक्षा में जब एक्सेसिव करंट पास होता है हमारे सर्किट से, तब ये अर्थ जो होती है वो एक्सेसिव जो एक्स्ट्रा करंट है उसको भूमि में जाके विसर्जित कर देता है और इससे सुरक्षा मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैसलीन में जीवाणुनाशक के रूप में प्रयुक्त होता है कॉपर ऑक्साइड का, जिंक ऑक्साइड का, सिल्वर ऑक्साइड या फिर सोडियम ऑक्साइड। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B zinc oxide. Copper कॉपर ऑक्साइड का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे देखो वैसलीन में बोला गया जीवाणुनाशक के रूप में, वैसलीन में जो जीवाणुनाशक होती है वो जिंक ऑक्साइड के थ्रू होता है, और जिंक ऑक्साइड एक तरह से सूक्ष्म जीव को नाश करने वाला रसायन भी कहलाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन अवस्थाओं में वास्तविक गैस जो होती है वो PV = RT समीकरण लगभग लगभग पालन करती है? उच्च दाब और उच्च ताप पर, ऑप्शन बी न्यून दाब और न्यून ताप पर, ऑप्शन सी न्यून दाब और उच्च ताप पर, एंड ऑप्शन डी उच्च दाब और न्यून ताप पर। सो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी न्यून दाब और उच्च ताप पर। देखो प्रेशर जो है वो लो होना चाहिए और टेम्परेचर जो है वो हाई होना चाहिए। प्रेशर लो टेम्परेचर हाई, तभी ये PV = RT जो इक्वेशन है इसको फॉलो करेगा कोई भी गैस। ओके, तो प्रेशर लो और टेम्परेचर हाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण में उत्पन्न विद्युत प्रेरित विद्युत वाहक बल की जो दिशा होती है वो किस नियम से ज्ञात की जाती है? एम्पियर के नियम से, लेंस के नियम से, फैराडे के नियम से या फिर मैक्सवेल के नियम से। सो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लेंज के नियम से, ठीक है। लेंज का जो नियम है वो विद्युत चुंबकीय प्रेरण में उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक बल जो होगी उसकी दिशा को वो डायरेक्शन देगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी परिनालिका के अंदर चुंबकीय प्रेरण का मान ऑप्शन ए शून्य होता है, ऑप्शन बी अक्ष से दूरी के साथ घटता है, ऑप्शन सी समरूप होता है, ऑप्शन डी अक्ष से दूरी के साथ बढ़ता है। तो किसी भी परिनालिका के अंदर जो चुंबकीय प्रेरण होती है उसका मान जो होगा वो अक्ष से दूरी के साथ बढ़ता है, अक्ष से दूरी के साथ वो मान बढ़ता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी प्रत्यावर्ती धारा के लिए एकमात्र सत्य कथन क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए केवल धारा की दिशा आवर्त रूप में परिवर्तित होती है, ऑप्शन बी धारा की दिशा व परिमाण दोनों आवर्त रूप में बदलते रहते हैं, ऑप्शन सी केवल धारा का मान आवर्त रूप में बदलता है, एंड ऑप्शन ए धारा की दिशा तो परिवर्तित होती है परंतु मान नियत रहता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी धारा की दिशा और परिमाण दोनों ही आवर्त रूप में बदलता है, ठीक है। किसी भी प्रत्यावर्ती धारा, ये मान लीजिए प्रत्यावर्ती धारा को हम दिखाते हैं तो इसका जो डायरेक्शन होता है साइनोसोइडल होता है, इस तरह से, ठीक है, इस तरह से होता है। अब यहाँ पे देखो हर एक पॉइंट में आपको डायरेक्शन चेंज दिखेगी, यहाँ का डायरेक्शन ये है, यहाँ का डायरेक्शन ये है, यहाँ का डायरेक्शन ये है, यहाँ का डायरेक्शन ये है। तो हर पॉइंट में अगर आप देखोगे तो डायरेक्शन चेंज हो रही है और मैग्नीट्यूड भी चेंज हो रही है। देखो परिणाम यहाँ जा रही है तो अपवर्ड हो रही है, यहाँ से यहाँ तक अपवर्ड है, यहाँ पर एकदम पीक है, फिर यहाँ से डाउनवर्ड है, ठीक है, यहाँ पे फिर जीरो है, फिर यहाँ पे नेगेटिव है, नेगेटिव पे ये पीक है, फिर नेगेटिव से पॉजिटिव की ओर जा रही है, फिर यहाँ पे जीरो है। इस तरह से मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन हर एक पॉइंट में ये चेंज हो रही है। तो ये किसी भी प्रत्यावर्ती धारा के लिए ये कथन एकदम सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण में विद्युत वाहक बल समानुपाती होता है चुंबकीय फ्लक्स का, परिपथ के प्रतिरोध का, चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन का, या फिर चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन के दर का। सो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, चुंबकीय फ्लक्स के परिवर्तन की जो दर होती है उसके समानुपाती होता है विद्युत चुंबकीय प्रेरण। ठीक है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण विद्युत वाहक बल जो होती है वो समानुपाती होगा विद्युत चुंबकीय फ्लक्स के परिवर्तन की दर, मतलब टी के रिस्पेक्ट में जो फ्लक्स में चेंजेस आ रही है वो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्त्रियों की ध्वनि पतली होती है क्योंकि स्त्रियों की ध्वनि का तारत्व अधिक होता है। ऑप्शन बी, स्त्रियों की ध्वनि का तारत्व कम होता है। ऑप्शन सी, स्त्रियों की ध्वनि का तीव्रता अधिक होता है। ऑप्शन डी, स्त्रियों की ध्वनि का तीव्रता कम होता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, स्त्रियों की जो ध्वनि होती है उसका तारत्व अधिक होता है, और तारत्व अधिक होने की वजह से स्त्रियों की जो ध्वनि होती है वो पतली होती है, सुरीली सुनने में लगती है, क्योंकि तारत्व अधिक होता है। ठीक है, और पुरुषों में तारत्व स्त्री की तुलना में क्या होता है, कम होता है तारत्व। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पष्ट प्रतिध्वनि सुनने के लिए श्रोता एवं परावर्तक के बीच की दूरी कितनी होनी चाहिए? 25 मीटर, 17 मीटर, 12 मीटर या फिर 9 मीटर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 17 मीटर। ठीक है, अगर स्पष्ट प्रतिध्वनि सुननी है तो मान लीजिए ये कोई श्रोता है, ठीक है, और ये कोई परावर्तक है। ध्वनि यहाँ से, इसने जो ध्वनि उत्पन्न किया ये यहाँ से परावर्तित होकर वापस इसी के कान में आएगा। ये कब हो पाएगा? जब ये 17 मीटर के डिस्टेंस पे हो। ठीक है, 17 मीटर के डिस्टेंस पे हो तभी ये ध्वनि वहां से परावर्तित होकर वापस श्रोता के कान तक आएगा और उसको प्रतिध्वनि सुनाई देगा। ठीक है, इको साउंड इसको बोलते हैं। तो इको साउंड 17 मीटर मिनिमम होना चाहिए। ठीक है, ये एवरेज है, एक्चुअल 16.6 मीटर होती है अप्रॉक्स। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस विद्युत चुंबकीय तरंग की भेदन क्षमता सबसे अधिक होगी? एक्स किरणें, पैराबैंगनी किरणें, गामा किरणें या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, गामा किरणें। गामा किरणों की जो भेदन क्षमता होती है वो सबसे ज़्यादा होता है। ठीक है, गामा किरणें की भेदन क्षमता सबसे ज़्यादा होगा, और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो गामा किरणें इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, और फिर यहाँ पे कम अगर देखा जाए तो कम क्या हो जाएगा, तो कम हो जाएगा पैराबैंगनी किरणों का। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और नेक्स्ट है, उष्मा के यांत्रिक तुल्यांक का एसआई मात्रक क्या होता है? Joule per calorie, option B calorie per joule, option C joule into calorie and option D calorie into erg. तो उष्मा के यांत्रिक तुल्यांक का एसआई यूनिट क्या होगा?
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है जूल पर कैलोरी। उष्मा के यांत्रिक तुल्यांक जो होते हैं उसका यूनिट होता है जूल पर कैलोरी, ठीक है, joule per calorie. Next question पर बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन से एम्पियर घंटा किस राशि का मात्रक होता है? एम्पियर घंटा किस राशि का मात्रक होगा? शक्ति, ऊर्जा, विद्युत की मात्रा या फिर धारा का सामर्थ्य। सो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी विद्युत की मात्रा, ठीक है, विद्युत की मात्रा का होगा एम्पियर घंटा। एम्पियर घंटा जो होगी वो विद्युत की मात्रा होगा। ऊर्जा का क्या हो जाएगा? ऊर्जा का वाट घंटा, ठीक है, वाट घंटा, ऊर्जा का वाट घंटा हो जाएगा और विद्युत मात्रा का एम्पियर घंटा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पॉइसा अनुपात के बारे में क्या सत्य है? इसकी इकाई न्यूटन पर मीटर होती है। ऑप्शन बी यह बीमाहीन होता है। ऑप्शन सी इसकी इकाई न्यूटन में होती है। ऑप्शन डी इसकी बीमा MLT2 होती है। तो पॉइसा अनुपात के बारे में कौन सा कथन सही है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ये बीमाहीन होता है, ठीक है। पॉइसा अनुपात में कोई भी बीमा नहीं बनता, ठीक है, पॉइसा अनुपात का कोई भी बीमा नहीं होता, डायमेंशन होता ही नहीं, ये बीमाहीन होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है गुरुत्वीय विभव का एसआई मात्रक क्या है? गुरुत्वीय विभव का एसआई मात्रक क्या हो जाएगा? Joule per KG, joule into KG, KG per joule या फिर जूल पर केजी। तो यहाँ पे गुरुत्वीय विभव का एसआई यूनिट पूछा गया तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है जूल पर केजी, ठीक है, जूल पर केजी ये हो जाएगा गुरुत्वीय विभव का मान। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑर्स्टेड किस भौतिक राशि का मात्रक होता है? चुंबकन तीव्रता, चुंबकीय आघूर्ण, चुंबकीय प्रेरण या फिर चुंबकीय फ्लक्स। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है चुंबकन तीव्रता। चुंबकन जो तीव्रता होती है उसका मात्रक होता है ऑर्स्टेड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्यूरी किस राशि का मात्रक होता है? क्षयांक का, सक्रियता का, अर्ध आयु का या फिर औसत आयु का। तो क्यूरी किसका हो जाएगा? तो क्यूरी होती है सक्रियता का यूनिट होता है क्यूरी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है साइकिल चलाने वाला मोड़ लेते समय क्यों झुकता है? झुकने का कारण क्या है? ऑप्शन ए साइकिल की ओर आदमी की गति समान होनी चाहिए वरना साइकिल फिसल जाएगी। ऑप्शन बी वो झुकता है ताकि गुरुत्व केंद्र आधार के अंदर बना रहे, यह उसे गिरने से बचाएगा। ऑप्शन सी वह झुकता है ताकि वक्र मार्ग चलने के लिए पहियों पर दबाव डाला जा सके। एंड ऑप्शन डी वो झुकता है ताकि वक्र और तेजी से पार कर सके।
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, वो झुकता है ताकि गुरुत्व केंद्र जो होता है वो आधार के अंदर बना रहे और यह उसे गिरने से बचाएगा, ठीक है। अगर गुरुत्वीय केंद्र जो होती है वो अगर बीच में रहती है तो वो उसे गिरने से बचाएगा, और अगर ये ऊपर चल जाएगी या फिर नीचे चल जाएगी तो ये गिर जाएगा, ठीक है। तो अगर मान लो ये नीचे चल जाएगी तो ये बाहर की तरफ गिरेगा, ऊपर चल जाएगी तो ये अंदर की तरफ गिरेगा, बीच में होना चाहिए मेंटेन। और जब वो कर्व एरिया होता है तो वहाँ पे जो होता है वो गुरुत्वीय जो केंद्र होता है वो ऊपर चल जाती है, तो उसको झुक के उसको फिर मिडिल पॉइंट में लाया जाता है ताकि वो गिरने से बचाए। ओके।
वीडियो अगर पसंद है तो लाइक कीजिएगा, सभी के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और तैयारी को अच्छे से करना है तो हमारे ऐप के साथ जुड़ जाइए, वहाँ पे आपको पेड कोर्स मिल जाएंगे बहुत ही सस्ते वो। और अगर PDF download करना है तो वो भी आपको ऐप में ही मिलेगा, बहुत ही शानदार 8000 क्वेश्चंस का PDF है, अगर वो भी पढ़ लेते हो तो एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। और ये मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।